Hello friends, welcome to my official YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम आपसे डिस्कस करने जा रहे हैं कि जनरल नॉलेज जो आपका सेक्शन आता है एटीसी एग्जाम में, उसमें आप मैक्सिमम स्कोर कैसे कर सकते हैं। क्या आपका एक स्मार्ट अप्रोच होना चाहिए जिससे आप 10 आउट ऑफ 10 स्कोर कर सकें जनरल नॉलेज में। मैक्सिमम स्कोर आप कर सकते हैं 7, 8, 9, 10। अगर आपने बहुत अच्छे से पढ़ा हुआ है और बहुत एक स्मार्ट तरीके से पढ़ा हुआ है तो आप ज़रूर स्कोर कर सकते हैं। और ये मान के चलिए अगर आप 10 में से 10 स्कोर कर लेते हैं तो ये 10 नंबर आपका पूरा पूरा, सोचिए 120 में से 10 नंबर तो आपको यहीं से मिल जाएगा। तो ये 10 नंबर अगर आपको सही सही आता है तो आप मान के चलिए 3 से 4 मिनट में तो इसको सॉल्व कर ही सकते हैं। अगर आपको सारे आंसर्स पता हैं तो आप 3 से 4 मिनट में जीके पूरा पूरा सेक्शन आप सॉल्व करके ख़त्म कर सकते हैं। तो यहाँ से आप अपने 6 से 7 मिनट बचा सकते हैं और इसको आप यूटिलाइज़ कर सकते हैं दूसरे सेक्शन में। तो चलिए इस वीडियो में हम लोग समझेंगे आखिर हमारी क्या STRATEGY होनी चाहिए, क्या स्मार्ट अप्रोच होनी चाहिए जिससे हम जनरल नॉलेज में मैक्सिमम स्कोर कर सकें। उससे पहले हम आपको बता देते हैं हमारा लक्ष्य बैच और सफलता बैच ऑलरेडी स्टार्ट हो चुका है, जिसमें कि हम आपको टेक्निकल प्लस नॉन टेक्निकल पूरा का पूरा सिलेबस कवर कराते हैं। यहाँ पर आपको हम 400 प्लस वीडियो लेक्चर्स प्रोवाइड कराएंगे, 100 प्लस आपका स्टडी नोट्स पीडीएफ मिलते हैं साथ में, हर वीडियो लेक्चर्स के साथ जो भी हमारे क्लास नोट्स होते हैं उनके साथ पीडीएफ मिलता है। टेस्ट सीरीज़ जो भी हमारे बैच हैं, चाहे लक्ष्य बैच हो चाहे सफलता बैच हो। और आपको एक और चीज़ बता देते हैं, लक्ष्य बैच और सफलता बैच दोनों अलग-अलग मीडियम में अवेलेबल हैं। इंग्लिश मीडियम स्टूडेंट हैं तो उनके लिए भी अवेलेबल है कंप्लीटली इंग्लिश लैंग्वेज में, और हिंदी मीडियम है तो उनके लिए भी अवेलेबल है बाइलिंगुअल में। तो यहाँ पर टेस्ट सीरीज़ जो रहता है हमारा, इसमें आपको 150 प्लस मॉक टेस्ट हम लोग प्रोवाइड कराएंगे। सेक्शनल टेस्ट होगा, टॉपिक वाइज टेस्ट होगा, मिक्स टेस्ट होगा और इसके साथ साथ फुल लेंथ मॉक टेस्ट होगा और स्पेशली डिज़ाइन किया गया है एटीसी एग्जाम के लिए। तो अगर आप हमारे किसी भी बैच में एनरोल कराते हैं तो टेस्ट सीरीज़ आपको परचेज नहीं करनी है, वो हमारे बैच के साथ इंक्लूड रहता है। 365 डेज वैलिडिटी रहता है, 7000 प्लस प्रैक्टिस क्वेश्चंस हम आपको प्रोवाइड कराएंगे। जो भी हमारी टेस्ट सीरीज़ होती है, चाहे वो टेस्ट सीरीज़ हो या फिर हमारे वीडियो लेक्चर्स हो, टेस्ट सीरीज़ हो या फिर वीडियो लेक्चर्स हो, आप इनको अनलिमिटेड टाइम्स एक्सेस कर सकते हैं। यहाँ पर लिखा गया है अनलिमिटेड स्ट्रीमिंग, इसका मतलब यही है टेस्ट को आप जितनी बार चाहें अटेम्प्ट कर सकते हैं। वीडियो लेक्चर्स आप जितनी बार चाहें आप देख सकते हैं, अनलिमिटेड टाइम्स आप देख सकते हैं, किसी भी तरह का कोई रेस्ट्रिक्शन नहीं है। और आपको अगर हमारा एंड्रॉयड ऐप इंस्टॉल करना है तो उसके लिए आपको जाना होगा प्ले स्टोर पर, वहाँ पर सर्च करिए Prashant Chaturvedi, वहाँ पर आपको एंड्रॉयड ऐप मिलेगा ATC exam preparation app, वहाँ से जाके आप इंस्टॉल कर सकते हैं ऐप। तो जो हमारा जो ये कोर्स है ये आप मोबाइल में भी एक्सेस कर सकते हैं और इसके साथ साथ लैपटॉप में भी एक्सेस कर सकते हैं। मोबाइल में एक्सेस करना है तो आपको हमारा एंड्रॉयड ऐप इंस्टॉल करना होगा और अगर आपको लैपटॉप से एक्सेस करना है तो आपको हमारा वेबसाइट exam dot Prashant Chaturvedi dot com ये आपको विजिट करना होगा। और जो भी आप अपना अकाउंट बनाएंगे वो ईमेल आईडी और आपका पासवर्ड दोनों ईमेल मतलब सेम आपका ईमेल आईडी और पासवर्ड मोबाइल में लैप ऐप में भी काम करेगा और इसके साथ साथ लैपटॉप में भी काम करेगा। कोई क्वेरी है अगर आपकी बैच के रिगार्डिंग कोई इंक्वायरी है तो आप हमसे पूछ सकते हैं। हमारा कॉलिंग नंबर है 9860966974, 6390291559।
और यहाँ पर आप देख सकते हैं जो हमारा टेस्ट सीरीज़ है स्पेशली डिज़ाइन किया गया है सिर्फ और सिर्फ ATC EXAM के लिए। ये सेपरेटली भी अवेलेबल है, अगर आप बैच में एनरोल नहीं करना चाहते हैं, सिर्फ टेस्ट सीरीज़ लेना चाहते हैं तो उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, आप वहाँ से ले सकते हैं। इसके अलावा ये हमारे लास्ट ईयर के रिजल्ट्स हैं आपके सामने स्क्रीन पर। Mister Pawan Jha all over India rank 1, Sushant Yandamuri all over India rank 2, Padam Malhotra all over India rank 10 और Akash Kumar all over India rank 58। इसके अलावा आपको हम बता दें सुशांत यंदामुरी, इन्होंने एयरपोर्ट ऑपरेशन में भी क्वालिफाई किया है, 107 नंबर 120 में से स्कोर किया है। चलिए आगे अब हम बात करते हैं आखिरकार जनरल नॉलेज में हमें कैसे स्कोर करना है 10 आउट ऑफ 10। तो सबसे पहले तो देखिए यहाँ पर हमको क्या करना है, प्रीवियस ईयर का जो भी हमारा पेपर है 2016, 2018, 2020, आप एक बार ज़रा उनको ढंग से एनालिसिस करिए। तो ये 2020 के कुछ क्वेश्चंस मैंने लिए हैं, अगर आप उनको एनालिसिस करेंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे कुछ स्पेसिफिक टॉपिक्स हैं, स्पेसिफिक टॉपिक्स हैं, बस उनसे ही क्वेश्चन पूछे गए हैं। ज़्यादातर क्वेश्चंस वहीं से रिपीट होते हैं। एटलीस्ट आपको 4 से 6 क्वेश्चन उन्हीं टॉपिक से मिलेंगे। और ये आप देखिए, आप प्रीवियस ईयर पेपर जाइए, देखिए आपको हमारी वेबसाइट पर अवेलेबल है। प्रीवियस ईयर पेपर का आप पीडीएफ डाउनलोड करना चाहते हैं तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, आप वहां से प्रीवियस ईयर पेपर का पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं और इसका सॉल्यूशन भी अवेलेबल है। तो आप अगर वो प्रीवियस ईयर पेपर देखेंगे तो कुछ स्पेसिफिक टॉपिक हैं जहाँ से हर साल जब भी इनका एग्ज़ाम हुआ है उनसे क्वेश्चन रिपीट हुए ही हुए हैं। तो चलिए देखते हैं पहला क्वेश्चन क्या पूछा गया। पहला पूछा गया बीआरओ का फुल फॉर्म क्या है, तो बीआरओ का फुल फॉर्म है बॉर्डर रोड्स ऑर्गेनाइजेशन। दूसरा क्वेश्चन है मानसून सबसे पहले किस स्टेट में आता है, तो वो है केरला। तीसरा क्वेश्चन है 29 अगस्त नेशनल स्पोर्ट्स डे किस पर्सनालिटी स्पोर्ट्स पर्सन के बिहाफ पे मनाया जाता है, तो मेजर ध्यानचंद। ठीक है, अब ये देखिए ये जो है आपका क्वेश्चन, ये आपका शिफ्ट 1 में भी पूछा गया है और शिफ्ट 2 में भी पूछा गया है। तो इसका मतलब एक चीज़ आप ये ध्यान रखिए, ये इंपॉर्टेंट टॉपिक है आपका इंपॉर्टेंट डेज, और इसमें कोई बहुत टाइम नहीं लगता है। जो जो इंपॉर्टेंट डेज हैं वो आपको एटलीस्ट पता ही होना चाहिए। जैसे आपको पता है कि कल 21 जून हमारा इंटरनेशनल योगा डे था, तो इस तरह के जो इंपॉर्टेंट डेज हैं हमारे इंडिया के और इंटरनेशनल, इंटरनेशनल अब आपको बहुत ज़्यादा डिटेल में नहीं पढ़ने, जो इंडिया के लिए इंपॉर्टेंट है वो आपको एटलीस्ट ज़रूर पता होना चाहिए। ठीक है ना, जैसे नेशनल यूथ डे कब होता है आप सबको पता है 12 जनवरी। इस तरह से जो जो इंपॉर्टेंट डेज हैं वो आपको एटलीस्ट ज़रूर पता होना चाहिए। तो एक चीज़ हमें समझ में आई, एक टॉपिक हमारा निकल के आया इंपॉर्टेंट डेज। ठीक है, दूसरा देखिए गोदान ऑथर, इसके ऑथर कौन थे? मुंशी प्रेमचंद। एक और क्वेश्चन पूछा गया है बुक एंड ऑथर से रिलेटेड, तो दूसरा हमारा स्पेसिफिक टॉपिक आता है निकल के बुक्स एंड ऑथर्स। तीसरा क्वेश्चन पूछा गया है how many union territories in India, तो ये आपका लास्ट ईयर पूछा गया था और आप सबको पता होगा उस टाइम पर जम्मू कश्मीर जो कि एक स्टेट था, बाद में उसको दो यूनियन टेरिटरी में बना दिया गया। तो पहले हमारी जो टेरिटरी थी यूनियन टेरिटरीज वो 7 थी, बाद में आपको पता होगा कि दो और बनी, जम्मू कश्मीर और लद्दाख, तो सेवन प्लस टू कितना हुआ? नाइन, लेकिन करेक्ट आंसर है एट। क्यों? क्योंकि दमन एंड दीव और दादरा दादरा एंड नागर हवेली, इन दोनों को एक कर दिया गया, ये दोनों यूटी मिला के एक कर दिए गए। तो आज की डेट में टोटल यूनियन टेरिटरीज हैं एट। तो एक चीज़ और आपको हम बताते हैं, इंडिया एंड इंडियन स्टेट्स, आप इनके बारे में ज़रूर पढ़िए। इसलिए पढ़िए क्योंकि इंडियन स्टेट्स तो आपको ज़रूर पता होना चाहिए, जैसे कि उनकी कैपिटल, ठीक है, वहाँ के चीफ मिनिस्टर, वहाँ के गवर्नर, ये आपको पता होना चाहिए। इसके अलावा कौन सा स्टेट किस चीज़ का सबसे ज़्यादा प्रोडक्शन करता है, ये क्वेश्चन आपका पूछा गया है। और इसके अलावा सेंसस 2011, ये आपको ज़रूर पता होना चाहिए, क्योंकि इससे बहुत सारे क्वेश्चन पूछे गए हैं। जैसे कि आप देखिए इंडियाज, ये आपका क्वेश्चन पूछा गया है कॉफ़ी का प्रोडक्शन सबसे ज़्यादा कौन सा स्टेट करता है, तो करेक्ट आंसर है कर्नाटका। तो इसलिए मैंने आपको बता दिया, ये एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है इंडिया एंड इंडियन स्टेट। इसके अलावा सेंसस 2011 से क्वेश्चन आया था, मोस्ट लिटरेट स्टेट, सबसे ज़्यादा साक्षर जो है राज्य वो कौन सा है, वो है केरला। तो ये आपको सेंसस तो भैया ज़रूर पढ़ना होगा आपको, क्योंकि इससे आपको क्वेश्चन ज़रूर एक मिल सकता है। इसके अलावा हम बात करते हैं तो देखिए इंडिया जो है ये हमसे पूछा गया था मोस्ट पॉपुलस पॉपुलस नेशन है किस नंबर पे है, फर्स्ट है, सेकंड है, थर्ड है, फोर्थ है, तो सबको पता होगा सेकंड नंबर पे है। पहले नंबर पे चाइना है, सबसे ज़्यादा जो जनसंख्या है वो कहाँ की है, वो है चाइना की। इसके अलावा देखिए आप पर यहाँ पर कुछ क्वेश्चन पूछे गए हैं इकोनॉमी से रिलेटेड। इंडियन इकोनॉमी हमारी कैसी इकोनॉमी है, तो अगर आपने इकोनॉमी पढ़ा होगा तो आपको ज़रूर पता होगा इंडियन इकोनॉमी हमारी मिक्स्ड इकोनॉमी है। इसके अलावा यहाँ पे पूछा गया सीपीआई का full form, consumer price index. तो आपको एक और टॉपिक यहाँ से समझ में आता है, टॉपिक क्या, पूरा का पूरा सब्जेक्ट इकोनॉमी। इकोनॉमी आप पढ़ सकते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। देखिए आपको पिछले साल में ही आप अगर देखेंगे तो तीन शिफ्ट में, हर शिफ्ट में इकोनॉमी से रिलेटेड एक क्वेश्चन पूछा गया है। और कोई ऐसा बहुत डिफिकल्ट नहीं है इंडियन इकोनॉमी। आप अगर किसी भी कहीं भी कहीं से भी आप वीडियोस देख सकते हैं या आप किसी भी वेबसाइट को फॉलो कर सकते हैं, आप कहीं से भी नॉर्मल जो जनरल हमारी इकोनॉमी है, सिंपल सिंपल बस आपको पता होना चाहिए इकोनॉमी कब से हमारी स्टार्ट हुई। सबसे पहले जो आपको पता होगा फाइव ईयर्स प्लान हुए थे, हमारा जो प्लानिंग कमीशन बना था, ये सब सारी चीज़ें आपको एटलीस्ट पता होनी चाहिए। इससे रिलेटेड क्वेश्चन आपका पूछा जा सकता है। इसके अलावा ह्यूमन बॉडी, इसके बारे में भैया आपको ज़रूर पता होना चाहिए, ये भी एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है ह्यूमन बॉडी। जैसे यहाँ पर पूछा गया है question non metal required by human body, correct answer है आयोडीन। पीएच पूछा गया है ह्यूमन बॉडी का किस रेंज में लाई करता है, तो सेवन टू सेवन पॉइंट एट, ठीक है। तो ये आपको पता होना चाहिए ह्यूमन बॉडी से रिलेटेड, मतलब कि बायोलॉजी आपको भैया थोड़ी बहुत तो पढ़नी ही पड़ेगी। अब बायोलॉजी में जो डेली आपके साइंस के क्वेश्चन होते हैं एटलीस्ट आप वो पढ़ लीजिए, इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं वो पढ़ लीजिए। इसके अलावा जो भी हमारे ह्यूमन बॉडी से रिलेटेड क्वेश्चंस हैं आपको बायोलॉजी में मिल जाएंगे। किसी भी एसएससी की आप बुक ले सकते हैं, वहाँ पे बायोलॉजी के क्वेश्चन मिल जाएंगे जो ह्यूमन बॉडी से रिलेटेड होंगे, आप उनको वहाँ से पढ़ सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा देखिए आपसे क्वेश्चन पूछा गया India's first atomic power station Tarapur, ये कहाँ पे है?
तारापुर महाराष्ट्र में। तो इसके लिए कुछ कुछ टॉपिक्स हैं, जैसे कि आपका स्टैटिक जीके होता है। स्टैटिक जीके के बारे में आपको ज़रूर पता होना चाहिए, जैसे कि इंपॉर्टेंट टॉपिक्स होते हैं, जैसे कि आपको ये पता है पावर स्टेशंस कहाँ कहाँ पर इंडिया में, ठीक है, ये सारे पता होना चाहिए। इसके अलावा जो मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स होते हैं, जैसे कि आपको पता होना चाहिए कि नोबेल प्राइज़ जो होता है, नोबेल प्राइज़ किसको दिया गया उसके बारे में पता होना चाहिए। जो रिसेंटली आपके अवार्ड्स अनाउंस किए गए हैं, अवार्ड्स के बारे में आप ज़रूर पढ़ लीजिएगा। उसके ज़्यादा उसके अलावा आपको स्पोर्ट्स ज़रूर पढ़ना पड़ेगा। स्पोर्ट्स से रिलेटेड क्वेश्चन पूछते हैं। अब लास्ट ईयर का जो पेपर था, जो आपका 2020 का आया था, वहाँ पर करंट अफेयर्स के क्वेश्चंस कम थे, तो स्टूडेंट्स को ये लगता है यार करंट अफेयर्स पूछा ही नहीं कि अब हम इतना जीके कैसे पढ़ें। तो आप अगर ढंग से प्रीवियस ईयर पेपर एनालिसिस करेंगे तो आपको कुछ कुछ टॉपिक्स मिलेंगे। ये अभी मैंने सिर्फ 2020 का एनालिसिस किया, उसके बेसिस पे मैं आपको बता रहा हूँ। आप अगर पिछले 4-5 जो 2016, 2014 सारे पेपर उठाइए, सारे एनालिसिस करिए और देखिए आपको खुद समझ में आ जाएगा कौन सा टॉपिक इंपॉर्टेंट है। सबसे इंपॉर्टेंट जो है वो है पॉलिटी। पॉलिटी से क्वेश्चन तो भैया ज़रूर पूछा जाता है, पॉलिटी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा हिस्ट्री में जो भी आपके एम्परर हुए हैं इनके बारे में आपको पता होना चाहिए। पहला एम्परर मुगल एम्परर कौन था, लास्ट मुगल एम्परर कौन था, ये क्वेश्चन पूछा भी गया है, लास्ट मुगल एम्परर कौन था। तो इस तरह के क्वेश्चन आपको एटलीस्ट पता होना चाहिए। इसके अलावा अगर सिलेबस की बात करें, ये तो था एक हमारा एनालिसिस कि हमें क्या-क्या टॉपिक्स पढ़ने हैं, किस तरह से पढ़ने हैं, ठीक है। अब हम आपको यहाँ पर बता देते हैं कुछ और इम्पोर्टेंट चीज़, जैसे कि ये तो बात हो गई जीके की, ठीक है। अगर आपके पास टाइम नहीं है या आपको लगता है हम जीके नहीं पढ़ सकते हैं या जीके हमें पढ़ना ही नहीं है, तो कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं मैंने आपको बताए हैं, ये सिर्फ कुछ बताए हैं। बाकी आप क्या करिए, जाइए पिछले 6 साल 7 साल के पेपर उठाइए और वहाँ पर देखिए, हमें एनालिसिस करिए, देखिए कौन-कौन से स्पेसिफिक टॉपिक हैं, उन स्पेसिफिक टॉपिक को पढ़िए, आपको ज़रूर वहाँ से 4-5 क्वेश्चन मिलेंगे। इसके अलावा आपको क्या करना है, आपको भैया करंट अफेयर्स ज़रूर पढ़ना है। करंट अफेयर्स छोड़ना ही नहीं है। लास्ट ईयर आया हो या ना आया हो उससे हमें कोई लेना देना नहीं है, करंट अफेयर्स हमें पढ़ना ही पढ़ना है लास्ट 8 टू 9 मंथ्स। और अगर आपके पास टाइम है तो आप एक साल का भी पढ़ सकते हैं, नहीं तो फिर 8 से 9 महीने का सफिशिएंट है। करंट अफेयर्स आपको पढ़ना ही पढ़ना है। इसके अलावा जो लेटेस्ट न्यूज़ होती है आप सबको पता होगा, जैसे पता है अभी प्रेसिडेंट के लिए नाम किसका चल रहा है, द्रौपदी मुर्मू, तो हो सकता है उनसे रिलेटेड एक क्वेश्चन पूछ लिया जाए, ठीक है। इसके अलावा आपको पता है अभी रिसेंटली हमारा आईपीएल हुआ है, तो आईपीएल के बारे में आपको पता होना चाहिए, पर्पल कैप किसे मिला, ऑरेंज कैप किसे मिला, कौन सी टीम जीती है, क्या उनको अवार्ड में कितना, अ, जो है, अ, कैश अवार्ड मिला, क्या प्राइस मनी होती, ये सब सारी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए, ठीक है। इसके अलावा जो भी अलग और दो जो भी स्पोर्ट्स एक्टिविटीज़ होती हैं, जैसे आपको पता होगा बैडमिंटन में जो अभी थॉमस कप हुआ था, थॉमस कप इंडिया ने जीता था इंडोनेशिया को हरा के, ठीक है। तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इससे रिलेटेड आपका क्वेश्चन पूछ लिया जाएगा। स्पोर्ट्स जीके आपको ज़रूर पढ़ना है पिछले छः से आठ महीने का। स्पोर्ट्स जीके से क्वेश्चन आपका ये ज़रूर पूछ सकते हैं, ठीक है। अब इसके अलावा हम आपको सिलेबस बता देते हैं। सिलेबस पूरा अगर आप देखेंगे तो हिस्ट्री है, ज्योग्राफी है, पॉलिटी है, फिजिक्स है, बायोलॉजी है, केमिस्ट्री है। फेमस पर्सनैलिटीज़ पढ़ना ही पढ़ना है, प्रेसिडेंट्स आपको पढ़ना ही पढ़ना है। अब ये इंडिया के बाहर के नहीं पढ़ने, आपको इंडिया के पढ़ने, प्राइम मिनिस्टर इंडिया के पढ़ने, मतलब कि पहले से लेके अभी तक जितने भी प्राइम मिनिस्टर्स इंडिया में हुए हैं उनके बारे में आपको पता होना चाहिए। हर स्टेट के चीफ मिनिस्टर्स के बारे में आपको पता होना चाहिए कौन चीफ मिनिस्टर है। हर स्टेट के गवर्नर्स के बारे में आपको पता होना चाहिए। नेशनल सिंबल्स के बारे में आपको पता होना चाहिए। रिवर्स एंड डैम्स के बारे में आपको पता होना चाहिए। लिस्ट ऑफ एयरपोर्ट्स ये भी आपको पता होना चाहिए क्योंकि आप एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया का एग्जाम देने जा रहे हैं। हेड क्वार्टर्स ऑफ ऑर्गेनाइजेशन, जो भी इंडिया में अच्छे अच्छे हेड क्वार्टर्स हैं, गवर्नमेंट के ऑर्गेनाइजेशन हैं, उनके हेड क्वार्टर्स कहाँ पर हैं, ठीक है। जो भी इंडिया में अच्छे अच्छे ऑर्गेनाइजेशन है उनके हेडक्वार्टर्स कहाँ पर है, जैसे इसरो है, आपको पता है उसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है, डीआरडीओ है उसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है। इस तरह के क्वेश्चन आप ज़रूर पढ़ लीजिएगा। बायोस्फीयर रिजर्व अगर आपको टाइम मिलता है तो, तो आप पढ़िएगा, अदरवाइज़ मत पढ़िएगा। हाँ, दूसरा ये सबसे एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो मैं बताना छोड़ आप बताना आपको भूल गया, सेंट्रल गवर्नमेंट की जितनी स्कीम है, जैसे आपको पता होगा अभी एक स्कीम चल रही है अग्निवीर, है ना। तो इस तरह की स्कीम्स जो भी होती हैं, जैसे कि कब लॉन्च करी गई हैं, ये भी क्वेश्चन आपका एग्जाम में पूछ लिया जाता है। तो इस तरह की जो भी गवर्नमेंट की स्कीम्स हैं इनके बारे में आपको ज़रूर नॉलेज होनी चाहिए। फर्स्ट इन इंडिया ये भी आपको पता होना चाहिए। हमारी वेबसाइट पर ये अवेलेबल है, जो भी स्टैटिक जीके का पार्ट है, जैसे कि सेंट्रल गवर्नमेंट स्कीम्स पूरा पीडीएफ अवेलेबल है। फर्स्ट इन इंडिया ये भी अवेलेबल है। इसके अलावा rivers and dams, biosphere reserves, chief minister, prime minister, president, governors, सारा कुछ हमारी वेबसाइट पर स्टैटिक जीके आपको मिल जाएगा। आप जाके वहाँ पर सर्च करिए स्टैटिक जीके, ये सारे के सारे पीडीएफ आपको वहाँ पर मिल जाएंगे। Important days, states and capitals, ये सब आपको मिल जाएगा। कंट्री एंड करेंसी ये आपको पढ़ना पड़ेगा। ये सिर्फ ये आपको एटलीस्ट मतलब कि जो भी एशियन कंट्रीज़ हैं उनके बारे में आपको एटलीस्ट ज़रूर पता होना चाहिए। नेशनल पार्क्स, ऐसे ही अभी आपका पूछा गया था ना पावर प्लांट्स, तो ऐसे ही पावर प्लांट्स के बारे में भी आपको पता होना चाहिए। अवार्ड्स, ये एक मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ठीक है। बिगेस्ट, लार्जेस्ट, लॉन्गेस्ट, ये भी आपको पता होना चाहिए। नहीं टाइम है तो आप इसको छोड़ सकते हैं, इस टॉपिक को आप स्किप कर सकते हैं, लेकिन पढ़ेंगे तो बेटर रहेगा क्योंकि एग्जाम में कुछ भी पूछ सकता है। इन्वेंशन एंड डिस्कवरीज, ये भी आप ज़रूर पढ़िएगा, ये भी एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है। और इसके अलावा स्पोर्ट्स जीके। तो अगर हम समअप करें, ये सब तो अभी सिलेबस था, क्या क्या है सब, तो अब अगर हम आपको समअप करके हम बताएं तो आपको क्या क्या पढ़ना है। सबसे पहले पॉलिटी नहीं छोड़ना है, सब कुछ पढ़ना है पॉलिटी में। स्पोर्ट्स से रिलेटेड जितनी भी न्यूज़ हैं लेटेस्ट पिछले पाँच छः महीने की, अवार्ड से रिलेटेड जितनी भी न्यूज़ हैं, इंपॉर्टेंट पर्सनस जो भी पिछले पाँच छः महीने में अपॉइंट हुए हैं ठीक है ना। एटलीस्ट आपको पता होना चाहिए, जैसे कि आपको पता होगा चुनाव आयुक्त जो हमारे मुख्य चुनाव आयुक्त हैं, चीफ इलेक्शन कमिश्नर, वो भी नए अपॉइंट हुए हैं। तो ये सब जितने भी इंपॉर्टेंट पर्सनस हैं ये आपको पता होना चाहिए। इसके अलावा इंपॉर्टेंट डेज आपको पता होना चाहिए। अगर आप जीके नहीं पढ़ सकते हैं, आपको पता है हमें इतना सिलेबस इतना ज़्यादा है, हमारे पास टाइम नहीं, या हमारा पढ़ने का मन ही नहीं है, हमें पढ़ना ही नहीं जीके, तो जो जो आपको स्पेसिफिक टॉपिक मैंने बता दिए आप एटलीस्ट इनको ज़रूर पढ़ के जाइए और पिछले छः साल का एनालिसिस कर लीजिए, आप देख लीजिए कि क्या-क्या टॉपिक आए हैं, तो आप वहाँ से पढ़ सकते हैं। और अगर आपको नहीं समझ में आता है तो आप मुझे बता दीजिए, तो मैं आपको पिछले छः साल का पूरा प्रीवियस ईयर पेपर का जनरल नॉलेज का एनालिसिस करके आपको बता दूंगा कौन सा टॉपिक मोस्ट इंपॉर्टेंट है और कौन सा नहीं है, ठीक है। और कोई क्वेरी है तो आप हमसे कमेंट करके पूछ सकते हैं। So thank you very much and thank you for watching.